जम्मू-कश्मीर के कठुआ जिले में सोमवार को हुए आतंकी हमले में जूनियर कमीशंड ऑफिसर समेत 5 जवान शहीद हो गए हैं। हमले में घायल 5 जवानों को कठुआ के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से देर रात पठानकोट मिलिट्री हॉस्पिटल रेफर किया गया। सेना के सूत्रों के अनुसार सुरक्षा बल कठुआ से करीब 123 किलोमीटर दूर लोहाई मल्हार ब्लॉक के माछेड़ी इलाके के बडनोटा में दोपहर 3:30 बजे पहाड़ी इलाके में पेट्रोलिंग के लिए निकले थे। रास्ता कच्चा था, गाड़ी की रफ्तार भी धीमी थी। एक तरफ ऊंची पहाड़ी और दूसरी तरफ खाई थी। आतंकियों ने पहाड़ी से घात लगाकर सेना के ट्रक पर पहले ग्रेनेड फेंका, फिर स्नाइपर गन से फायरिंग की। सेना ने भी काउंटर फायरिंग की, लेकिन आतंकी जंगल में भाग गए। फिलहाल सेना आतंकियों की तलाश में हेलीकॉप्टर, स्निफर डॉग्स, यूएवी और मेटल डिटेक्टर की मदद ले रही है। हमले में 3 से 4 आतंकियों के शामिल होने की बात सामने आ रही है। वे एडवांस हथियारों से लैस हैं और हाल ही में सीमा पार से घुसपैठ करके आए हैं। आतंकियों को हमले में एक लोकल गाइड ने भी मदद पहुंचाई है। हमले की जिम्मेदारी कश्मीर टाइगर्स नाम के आतंकी संगठन ने ले ली है, जो प्रतिबंधित पाकिस्तानी आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद की एक शाखा है। संगठन की ओर से सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में लिखा गया है कि यह हमला 26 जून को डोडा में मारे गए 3 आतंकियों की मौत का बदला है। यह 2 महीने में सेना के वाहन पर दूसरा आतंकी हमला है। इससे पहले 4 मई को पूंछ के शाह सितार इलाके में एयरफोर्स के काफिले पर हमला हुआ था, जिसमें कॉर्पोरल विक्की पहाड़े शहीद हो गए थे और 4 अन्य जवान घायल हो गए थे। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी मंगलवार को कठुआ हमले पर दुख जताया है। उन्होंने ट्विटर पर लिखा है, कठुआ के बडनोटा में एक आतंकी हमले में हमारे 5 बहादुर भारतीय सैनिक शहीद हो गए हैं। उनकी मौत से मुझे बहुत दुख हुआ है। मेरी संवेदनाएं उनके परिवार के साथ है। इस मुश्किल समय में देश उनके साथ मजबूती से खड़ा है। मैं कायरतापूर्ण आतंकी हमले में घायल जवानों के जल्दी स्वस्थ होने की प्रार्थना करता हूं। आतंकवाद विरोधी अभियान चल रहे हैं। हमारे जवान शांति और व्यवस्था कायम करने के लिए प्रतिबद्ध है।